हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush और चर्चा करेंगे इस वीडियो में CRAYONS ADVERTISING LIMITED IPO के बारे में। तो दोस्तों CRAYONS ADVERTISING LIMITED IPO OPEN होने वाला है from twenty second of May to twenty fifth of May. तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कंपनी के डिटेल एनालिसिस के ऊपर, कंपनी का काम क्या है, कंपनी कैसी है, इस IPO में पैसा लगाने लायक है या नहीं, इसके ऊपर दोस्तों इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले तो अगर कंपनी के बारे में समझे तो दोस्तों कंपनी 1986 में इनकॉर्पोरेट हुई थी और कंपनी काम क्या करती है, कंपनी दोस्तों एक एडवर्टाइजिंग एजेंसी की कंपनी है जो ये आपको पूरी इंटीग्रेटेड मार्केट मार्केटिंग और कम्युनिकेशन एजेंसी है जो पूरा सारी चीज़ें प्रोवाइड करती है। कंपनी कहती है कि वो ऑफर करती है 360 degree solutions to a wide array of clients. अब कंपनी की अगर मैं बात करता हूँ तो देखिए कंपनी ऐसा नहीं कि हाल फिलहाल की कंपनी, कंपनी काफ़ी पहले इनकॉर्पोरेट हो गई थी, 1986 में कंपनी इनकॉर्पोरेट हो गई थी, 1986 में कंपनी एस्टेब्लिश हो गई थी। और कंपनी का ऑब्जेक्ट यही था कि कंपनी, अ, चाहती थी कि वो एडवर्टाइजिंग सॉल्यूशंस, अ, प्रोवाइड करे सारे, अ, उनके क्लाइंट्स को। और जिस तरह से उस समय तो कह सकते हैं 1986 में एडवर्टाइजिंग का इतना प्रचलन नहीं था, लेकिन जिस तरह से धीरे धीरे करके देखिए इस पूरी इंडस्ट्री के अंदर एक आपको ग्रोथ देखने को मिली और आज एक ऐसा टाइम है जहाँ पे हर चीज़ दोस्तों एडवर्टाइजिंग से होती है। तो कंपनी पूरा तरीके से एडवर्टाइजिंग करती है, जैसे जो आप टीवी पे एड्स देखते हैं वो, अ, जो एड्स होते हैं वही सेम टू सेम कंपनी का काम है। सो, अ, CRAYONS ADVERTISING दोस्तों, अ, अपने बिजनेस को डेफिनेटली एक्सपांड करती आई है। जो कंपनी बताती है कि उन्होंने अपने बिजनेस हॉरिजॉन्स को कंटिन्यूसली, अ, एक्सपांड किया है और इंडस्ट्री के अंदर लगातार कंपनी बनी, उनको करीबन 36 इयर्स का एक्सपीरियंस हो चुका है। CRAYONS, अ, कहती है कि वो one of the few agencies है मार्केट में जो क्लेम भी करती है कि वो फुली इंटीग्रेटेड है और इंडिपेंडेंट है, जो सारी मार्केटिंग सॉल्यूशंस और कम्युनिकेशन सॉल्यूशंस प्रोवाइड करती है अपने क्लाइंट्स को। कंपनी के ये बात भी है कि कंपनी ने, अ, काफ़ी सारे स्कोप ऑफ वर्क रखे हैं जो, अ, अपने क्लाइंट्स को ऑफर करती है और अपने, अ, क्लाइंट्स को प्रोवाइड भी करती है। कुछ कंपनी की अगर मैं, अ, एड्स के बारे में बात भी करता हूँ तो ये आप देख सकते हैं अपोलो शुगर क्लिनिक्स के लिए इन्होंने ऐड किया था, फिर एयर इंडिया का कैंपेन कंपनी के द्वारा किया गया था, फिर बाबा एक कम-, अ, ब्रांड के लिए कैम-, कैंपेन किया, बायोत, फिर कैरोवेट, कजारिया, अ, फिर APL Apollo water tanks pipes, SBI के लिए कैंपेन किया गया था इनके द्वारा, टाटा सन्स, अ, जो द क्रॉनिकल्स ऑफ टाटास के लिए इन्होंने टाटा एयर इंडिया के लिए, अ, कैंपेन कंपनी कर चुकी है, क्रोमा के लिए कर, कर चुके हैं, टाटा क्रोमा के लिए, अ, कोहिनूर बासमती, एलआईसी का कैंपेन कंपनी ने किया है, कजारिया टाइल्स का कंपनी ने कैंपेन किया है, एपीएल अपोलो चौखट का कंपनी ने कैंपेन किया है, टाटा एयर इंडिया का कंपनी ने कैंपेन किया है। तो जो बताने की कोशिश करूँ कि ऐसा नहीं कि कंपनी ने कैंपेन्स नहीं किए, कंपनी ने काफ़ी सारे, अ, बेसिकली मार्केटिंग की है, मार्केटिंग प्रोवाइड करी है सारी बड़ी-बड़ी कंपनीज को, और, और अनडाउटेडली आप कह सकते हैं कि यहाँ पर, अ, कंपनी के पास, अ, अच्छा खासा वर्क है, कंपनी के काफ़ी अच्छे खासे क्लाइंटल बेस है, इसमें कोई डाउट नहीं है। जो कंपनी क्लाइंट्स हैं वो आप देख सकते हैं टाटा, अडानी, कजारिया, टोयोटो, टोयोटा, कजारिया, फिर, अ, यहाँ पे टाटा, मतलब टाटा के बहुत सारे ब्रांड जो अलग-अलग है, LIC, doctor trust, Apollo sugar, तो ये सारे आपको दोस्तों कंपनी के क्लाइंट्स, क्लाइंट्स देखने को मिल जाएंगे। क्लाइंटल बेस कंपनी का स्ट्रॉन्ग दिखता है, जिन लोगों के लिए इन्होंने मार्केटिंग एजेंसी करी है।
तो ये तो दोस्तों कंपनी के बारे में बात हुई, फाइनेंशियल्स को समझते हैं। सो अगर आप कंपनी की फाइनेंशियल्स देखेंगे तो ये सारे जो फिगर है वो लाख में तो करोड़ में आपको कन्वर्ट करके बताऊंगा। इकतीस मार्च 2020 को दोस्तों कंपनी का जो रेवेन्यू था वो कुल मिला के आया था 163 करोड़ का और मुनाफा था कंपनी का एक करोड़ सोलह लाख का। अगले साल दोस्तों यहाँ पे कंपनी के रेवेन्यूज़ में डिक्लाइन देखने को मिला, कोविड का साल था तो करीबन 106 करोड़ पे कंपनी का रेवेन्यू आया और 12 लाख के आसपास का कंपनी का मुनाफा था। इसी बीच कंपनी की जो बोरिंग थी वो करीबन 15 करोड़ के आसपास आ गई थी, ठीक है। अगले साल दोस्तों कंपनी का जो रेवेन्यू है उसमें काफ़ी अच्छी खासी बढ़ोतरी देखने को मिली, करीबन 194 करोड़ तक कंपनी का रेवेन्यू गया और मुनाफा जो था वो एक करोड़ इकसठ लाख तक पहुंच गया। तो कंपनी का मेजर आप रेवेन्यू देख सकते हैं, ग्रोथ दिखाया और कंपनी के प्रॉफिट्स भी आपको करीबन एक करोड़ साठ लाख के देखने को मिल गए। फिर अगर आप देखेंगे इस समय कंपनी की बोरोइंग जो करीबन नौ करोड़ साठ लाख तक आ गई थी, तो कंपनी ने बोरोइंग मैसिवली कम करी, नौ करोड़ साठ लाख पे आपको कंपनी की बोरोइंग देखने को मिल रही है। उसके अगले साल दोस्तों कंपनी का जो रेवेन्यू है मेजरली वापस से इंक्रीज हुआ, करीबन 203 करोड़ पर आया और इस बार कंपनी का जो मुनाफा था वो करीबन 12 करोड़ का हो गया। 203 करोड़ का रेवेन्यू और 12 करोड़ का मुनाफा, तो यहाँ पे कंपनी ने अपने मार्जिन को काफ़ी ज़्यादा एक्सपांड किया। तो प्रॉफिटेबिलिटी आप खुद देख सकते हैं, कंपनी पहले 194 करोड़ में मात्र एक करोड़ साठ लाख के आसपास का मुनाफा दर्ज कर रही थी, लेकिन उसके बाद 203 करोड़ में कंपनी ने 12 करोड़ का मुनाफा दर्ज कर दिया। तो ये सारी चीज़ें दिखता है कि हाँ कंपनी ने लगातार अभी फाइनेंशियल सुधरते हुए नजर आ रहे हैं। कंपनी के ऊपर मेजरली अगर बोरिंग भी आप देखेंगे तो मात्र आठ करोड़ पंद्रह लाख की है, तो बहुत ज़्यादा बोरिंग भी कंपनी के ऊपर नहीं है, ये भी हम कह सकते हैं। आठ करोड़ की भी ज़रूर है, लेकिन कंपनी जो पैसा जुटा रही है वो डेफिनेटली उनका एक ऑब्जेक्ट तो यही है कि जो वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट है उसको पूरा करे। अगर मैं बात करता हूँ ऑब्जेक्ट ऑफ द इशू क्या है, कैपिटल एक्सपेंडिचर जो कंपनी का इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके ऊपर कंपनी यहाँ पर पैसा लगाएगी और कटिंग एज टेक्नोलॉजी यूज़ करेगी फॉर एक्सपांशन और कुछ जनरल कॉर्पोरेट पर्पसेज है। तो यहाँ पर हो सकता है कि कंपनी इस पैसे का यूटिलाइजेशन कोई भी डेट को कम करने के लिए ना करे, लेकिन कंपनी अपने आप को फिर से एक्सपांड करने के लिए ये पैसे को यूज़ करने वाली है। मेजरली कंपनी ने यही बताया है। लेकिन अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकल के आता है कि क्या इस IPO के अंदर पैसा लगाना चाहिए। अब देखिए जो पूरी इंडस्ट्री है ना, ये ग्रोथ तो दिखा रही है, इसमें कोई डाउट नहीं है। और आई थिंक एक बात आपको सोचनी पड़ेगी मार्केटिंग के बारे में, राइट, क्योंकि एक एसएमई इशू है। अभी तो इसके डिटेल्स के बारे में हम बात करेंगे। एक एसएमई इशू है स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस का, लेकिन हाँ मुझे ये लगता है कि ये कंपनी आगे चल के बड़ी हो सकती है। पैसा लिस्टिंग पर भी बन जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन ये बात है कि हाँ यहाँ से अगर कंपनी जिस तरह से ग्रोथ दिखा रही है, मतलब आप खुद देख सकते हैं 163 करोड़ का रेवेन्यू और अब 2022 तक कंपनी ने करीबन 203 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट कर लिया। तो ग्रोथ तो लगातार है, प्रॉफिट कंपनी के लगातार इंक्रीज हो रहे हैं। और जिस प्राइस बैंड पे कंपनी अपना इशू लेके आई है सिक्सटी फाइव रुपीज़ पर शेयर पे दोस्तों कंपनी अपना इशू लेके आई है, टू थाउजेंड का लॉट साइज है, याद रखिएगा एक लॉट में आपको दो हज़ार शेयर्स मिलेंगे और कुल मिला के फोर्टी वन करोड़ का ये इशू होने वाला है, फोर्टी वन करोड़ एटी लाख। कुछ तो एंकर इन्वेस्टर्स को भी इनके द्वारा दे दिया गया है।
तो जो क्वेश्चन है कि क्या इसमें लगाना चाहिए, तो देखिए कंपनी जो प्राइस पे लेके आई है मुझे लगता है कि ठीक है, बहुत ज़्यादा फेयरली प्राइस भी नहीं कह सकते, बट ठीक प्राइस रखा है, क्योंकि कंपनी के फाइनेंशियल्स काफ़ी ज़्यादा बढ़िया दिख रहे हैं, इसलिए लगता है कि थोड़ा बहुत पैसा बन जाएगा लिस्टिंग पर भी। कितना ग्रे मार्केट है तो भी चर्चा करेंगे, लेकिन हाँ मेरा यही है कि अगर आप थोड़ा सा रिस्क लेते हैं और सबसे पहले तो अगर आप एस में लगाते हैं तो ही इस IPO में लगाइए, बिकॉज़ अगर आपने एस में आज तक लगाया नहीं है तो ये बात ध्यान रखिएगा पंद्रह हज़ार रुपये वाला इशू नहीं है। ये कितने रुपये वाला इशू है? यह है एक लाख तीस हज़ार का। जी हाँ, एक लाख तीस हज़ार रुपये आपको पे करने पड़ेंगे एक लॉट के लिए। रिटेल में आप मैक्सिमम एक ही लॉट लगा सकते हैं। अगर आप दो लॉट में लगाना चाहते हैं तो आपको फिर एच एन आई कैटेगरी में लगाना पड़ेगा, जब आपको कुल कुल मिला के चार हज़ार शेयर्स के लिए अप्लाई करना है, दो लाख साठ हज़ार की वैल्यू। तो जो लोग एस में नहीं लगाते हैं वो थोड़ा सा अपनी इन्फॉर्मेशन पहले आ, सही कर ले, बिकॉज एस में याद रखिएगा लॉट में ट्रेड होता है, यानी दो हज़ार का जो लॉट है, दो हज़ार शेयर्स का जो एक लॉट है उसका पूरा का पूरा आपको शेयर्स एक साथ बेचने पड़ेंगे और एक लाख तीस हज़ार रुपये पे करने पड़ेंगे आपको एप्लीकेशन पर। बट हाँ, कंपनी बढ़िया है, कंपनी ठीक है, मुझे लगता है कि ग्रोथ प्रोस्पेक्ट है कंपनी के अंदर, कंपनी बढ़िया कर रही है, एक अच्छा खासा एक्सपीरियंस है। ज़रूर कंपनी ने अपने आप को शुरुआती समय में बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से एक्सपांड नहीं कर पाई, इसलिए कंपनी अभी छत्तीस साल का एक्सपीरियंस हो चुका है, लेकिन कंपनी का जो रेवेन्यू है वो अभी तक 200 करोड़ के पार ही पहुंचा है। लेकिन हाँ, यहाँ पे जिस तरह से ये पूरी इंडस्ट्री आई थिंक रिवॉल्व हो रही है और जिस तरह से दोस्तों आज हर एक जगह पे मार्केटिंग का अपना एक बहुत बड़ा फोकस है, आई थिंक कंपनी बहुत बढ़िया ग्रोथ कर सकती है आने वाले फ्यूचर प्रोस्पेक्ट में। करंट ग्रे मार्केट की बात करें तो जो करंट ग्रे मार्केट है CRAYONS ADVERTISING का, वो करीबन सिक्सटी एट रुपीज़ के आसपास है, यानी एक सौ चार परसेंट, जी हाँ, एक सौ चार परसेंट का प्रीमियम दिखा रहा है। तो अनडाउटेडली ये दिखा रहा है कि आपको हंड्रेड परसेंट लिस्टिंग गेन होगा, हंड्रेड परसेंट मतलब एक लाख तीस हज़ार रुपये, एक लाख तीस हज़ार बन जाएगा। सब्जेक्ट टू रेट अभी करंटली पैंतीस हज़ार है, बट ठीक है, ये ग्रे मार्केट मेंटेन रह पाती है नहीं रह पाती, ये भी एक क्वेश्चन है, लेकिन हाँ ये पैसा बना के दे जाएगा एग्जैक्ट, ये हम कह सकते हैं जो ग्रे मार्केट शो कर रही है। देखते हैं किस तरह का पैसा निकल के आता है आने वाले दिनों के अंदर। बट ओवरऑल ठीक है, कंपनी जिस वैल्यूएशन पे लेके आई है मुझे लगता है कि थोड़ा बहुत तो जगह है जहाँ पे इन्वेस्टर पैसा बना लेगा, बिकॉज जिस प्राइस पे लेके आई है साठ रुपये के, पैंसठ रुपये के, वहाँ से कम से कम बीस तीस रुपये ऊपर तो मैं मान के चलता हूँ कि इसकी लिस्टिंग होनी चाहिए। बाकी अगर आपका सिर्फ लिस्टिंग गेन के हिसाब से भी व्यू है तो लिस्टिंग गेन के हिसाब से भी इस कंपनी के अंदर पैसा लगाया जा सकता है। बाकी आप आपके फाइनेंशियल एडवाइजर से बिल्कुल कंसल्ट करें, देन ही आप अप्लाई या फिर अवॉइड के बारे में सोचें। मेरा ये पर्सनल व्यू था, यहाँ पर मेरा पर्सनल व्यू यही है कि इसके अंदर आप अप्लाई करके चल सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही था, होपफुली बढ़िया लगा होगा। Thank you friends watching this.